Welcome back to the channel guys, NTT cars में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज जो वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ वो लेके आया हूँ कार बाइंग से रिलेटेड। और कार बाइंग से रिलेटेड आपके लिए मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स आपके साथ शेयर करूंगा, जो कि है accessories से रिलेटेड कि हमें कौन सी accessories शोरूम से लेनी चाहिए और कौन सी हमें नहीं लेनी चाहिए, कौन सी हमें बाहर से लेनी चाहिए। तो गाइस सीधे मुद्दे की बात करते हैं और स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और शुरुआत से बात करता हूँ, जैसे जैसे आप लोग शोरूम जाते हैं अपनी गाड़ी लेने या खरीदने या देखने, तो आपके मन के अंदर बहुत ज़्यादा उत्साह होता है, काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट होता है जब आप लोग शोरूम पे जाते हैं। और उसी उत्साह में जो है हम कुछ गलतियां कर बैठते हैं और उन्हीं गलतियों का फ़ायदा उठाते हैं शोरूम वाले और आपका बनाते हैं सल्फेट। समझ सकते हैं आप कौन सा सल्फेट मैं कह रहा हूँ। तो यहाँ पर को आपको ये गलतियाँ बिल्कुल नहीं करनी है, वही चीज़ मैं आपको बता रहा वाला हूँ आज। और कौन सी accessories में आपका पैसा वेस्ट होता है उनके बारे में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहली accessories जो मैंने चुनी है वो है सीट कवर। कभी भी आप शोरूम से सीट कवर ना लगवाएं, मेरी अपनी ये पर्सनल राय है, क्योंकि देखिए होता क्या है, जो वो लोग सीट कवर लगा के देते हैं उनकी फिटिंग बिल्कुल भी नहीं आती है। वो एक तरीके से एक शर्ट है, जैसे ये शर्ट मैंने पहन रखी है ऐसे वो पहना देते हैं और फिर उसके बाद उसे नाड़े से बांध देते हैं पीछे से। तो आपने देखा होगा, गौर करा होगा, क्योंकि वो एक स्टैंडर्ड साइज़ के शोरूम, शोरूम पे जो सीट कवर होते हैं स्टैंडर्ड साइज़ के होते हैं हर मॉडल के हिसाब से, उसको खाली पहना देते हैं, उसमें स्टिचिंग नहीं करते हैं ना उनको प्रॉपर फिट करते हैं। और क्या होता है जब छः महीने हो जाते हैं, एक साल हो जाते हैं, तो वो बिल्कुल ढीले हो जाते हैं हमारी गाड़ी में, क्योंकि सीट थोड़ी सी बैठती है और उनकी फिटिंग बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और फिर उस उसमें बैठना काफ़ी अनकंफर्टेबल हो जाता है। तो मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो है शोरूम से सीट कवर ना लगाएं, क्योंकि काफ़ी महंगे भी देते हैं और उनकी क्वालिटी बिल्कुल बेकार होती है। तो जब भी सीट कवर लगाना है तो किसी सीट कवर वाले के पास जाना है और वहाँ से लगाना है, ठीक है। और आपका पैसा भी बचेगा, क्योंकि शोरूम में महंगा मिलता है, क्वालिटी बेकार मिलती है। बस इतना है शॉर्ट, महंगा और क्वालिटी बेकार। तो आपको कहाँ से लगाना है, जहाँ आपको सही रेट मिले और क्वालिटी भी अच्छी मिले। अगली बात मैं आपसे करूंगा, जो accessories है वो है स्टीयरिंग रैप, ठीक है। स्टीयरिंग में जो आपका जो कवर आता है उसको आपने कभी भी शोरूम से अगर आप लगाते हैं तो उनसे ज़रूर ये बात कर लीजिए कि ये टॉप मॉडल की फिटिंग का जैसा होना चाहिए, क्योंकि आजकल पुराने वाले स्टीयरिंग रैप तो कोई लगाता नहीं है, जो कि आपके सिले जाते हैं और वो बिल्कुल टॉप मॉडल की फिटिंग के आते हैं, उस तरीके के आजकल लगाए जाते हैं। और जब भी आप बाहर जाएंगे तो बाहर भी आपके साथ ये धोखा हो सकता है कि वो कहेंगे कि मैं सिलने वाला तो लगाऊंगा, लेकिन उसके धागे जो हैं अच्छे से सिले नहीं होते और वो दिखते हैं। तो उसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी होनी चाहिए स्टिचिंग की, जो स्टिच करते हैं वो लोग, उसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। और मैंने अधिकतर देखा कि शोरूम वाले जब लगा के देते हैं तो उसकी स्टिचिंग में फिटिंग अच्छी नहीं आती है काफ़ी टाइम। तो ये बात उनसे पहले कर लें, अगर आप लगा भी रहे हैं तो पहले कर लीजिए कि अब मुझे टॉप मॉडल की फिटिंग की स्टिचिंग चाहिए, तब मैं ये लगाऊंगा, नहीं तो इसको मैं उतार दूंगा उसी समय और आपको वापस कर दूंगा।
अगली जो एक्सेसरी है वो है टच स्क्रीन, ठीक है। टच स्क्रीन मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देखिए शोरूम वाले वो टच स्क्रीन तो लगाते हैं, लेकिन उनके पास उतने अच्छे ऑप्शंस नहीं होते हैं कि सिर्फ एक अपनी जो है वो लगा देते हैं। कभी-कभी तो आजकल एंड्रॉयड का ज़माना है, एंड्रॉयड टच स्क्रीन यूज़ करना चाहते हैं लोग, लेकिन वो लोग एंड्रॉयड नहीं लगाते हैं। कभी-कभी वो जो है नॉर्मल वाली लगा देते हैं सोनी की बिना एंड्रॉयड की, तो उसमें काफ़ी फंक्शंस आपके नहीं चल पाते हैं और वो खाली बस गाना सुनने के लिए हो जाती है ब्लूटूथ से कनेक्ट करके। बाकी उसमें कोई भी फंक्शंस, यूट्यूब हो गया या फिर मैप्स हो गए, वो नहीं चल पाते हैं। और ज़्यादातर मैंने देखा है मारुति के जो मॉडल हैं उसमें लगा देते हैं वो लोग सिंपल से। और एक चीज़ और ध्यान रखनी है आपने, आपसे कहा जाएगा कि ये जेन्युइन है, ठीक है। मैं आपको पहले बता दूं कि जो ओरिजिनल गाड़ी के संग आता है वो टच स्क्रीन कोई भी नहीं लगा के देता है, चाहे टाटा हो चाहे कोई भी हो। वो लोग जो चाइनीज़ वाली होती हैं वही लगाती हैं या फिर सोनी या पायनियर की उसमें लगा देते हैं। लेकिन गाड़ी के साथ जो आती है वो टच स्क्रीन आपको मार्केट में नहीं मिलेगी। किसी के अपने सोर्सेज हैं तो वहाँ से ज़रूर मिल सकती है, अन्यथा नहीं मिलेगी। अगली चीज़ जो आपको नहीं लगानी है वो है सेंट्रल लॉकिंग। देखिए सेंट्रल लॉकिंग आपसे कहा तो जाएगा कि हम ओरिजिनल कंपनी की लगाएंगे, लेकिन मेरे हिसाब से कोई भी ओरिजिनल नहीं लगाता, सब लोग आरडी की लगाते हैं और उसी तरीके से लगाते हैं जैसे बाहर से लगाते हैं, लेकिन आपसे पैसा ज़्यादा ले लिया जाता है। सिमिलरली अगर आपके पास कैमरा नहीं लगा है गाड़ी में तो कैमरे के भी आपसे काफ़ी ज़्यादा प्राइस ले लिए जाते हैं, तीन हज़ार चार हज़ार, और अच्छे से अच्छी क्वालिटी वाला कैमरा आपको बाहर आठ सौ रुपये में मिल जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार रुपये अगर कहीं पर आप बहुत ही अच्छी क्वालिटी का लगाना चाहेंगे, वैसे तो पाँच सौ रुपये में भी आपको मिल जाएगा। तो गाइज़ ये कुछ ऐसी accessories थी जो कि लगाने में आपको लॉस है, जिसमें सबसे ज़्यादा लॉस होता है सीट कवर्स में, क्योंकि बारह हज़ार रुपये के करीब आपसे लिए जाते हैं, दस हज़ार रुपये लिए जाते हैं, और कहीं कहीं पर को कम भी लिए जा सकते हैं, लेकिन मैं हर जगह की बात नहीं बता सकता हूँ आपको। बट सीट कवर में आपका सबसे ज़्यादा नुकसान होता है, क्योंकि देखिए एक तो फिटिंग नहीं होती है, लॉस होता ही होता है, कोई फिटिंग नहीं है उसमें, कुछ नहीं है, बेकार से लगते हैं, और उसका मटेरियल भी अच्छा नहीं होता जो कि अनकंफर्टेबल होता है, गर्मियों में काफ़ी पसीने वाला भी होता है, और कोई उसमें लुक भी नहीं आता है बहुत अच्छा सा, खाली सिंपल से सीट कवर होते हैं और उसके पैसे ज़्यादा ले लिए जाते हैं। तो हमेशा सीट कवर तो आप बाहर से ही लगाएं, मैं ये आपको सजेस्ट करूँगा। अब कुछ ऐसी accessories हैं जो कि आप शोरूम से लगा सकते हैं, जैसे कि आप, जैसे कि परफ्यूम। <laughs> तो आप समझ गए होंगे कि आपको शोरूम से कौन सी एक्सेसरी लगानी है। वो बात अलग है कि आपको जो है एक्साइटमेंट में आप पे जो है थोपा जाता है, बट आप उनसे ये बात जरूर कहिए, और अगर वो अच्छी क्वालिटी के लगा के दे रहे हैं तो लगाने में कोई बुराई नहीं है, सीधी सी बात है। लेकिन मैक्सिमम टाइम जो है आपका सल्फेट कट जाता है जब आप शोरूम पर जाते हैं accessories लगाने। तो आपको ये ज़रूर ध्यान देना है कि उसमें बात ज़रूर करनी है, उनके बाद उनको अपनी चॉइस बतानी है। अगर आप पैसे दे रहे हैं, आप फ्री में उनसे accessories नहीं ले रहे हैं, आपको फ्री में मिल रहा है तो ले लो सीधे, <laughs> कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इस चीज़ का ध्यान रखिए, डरना नहीं है, घबराना नहीं है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपसे accessories के पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लिए जा रहे हैं, आप उसके लिए पैसा दे रहे हैं तो आप अपनी क्वालिटी की उसमें चीज़ लगाएं जो आपको चाहिए, और अगर वो नहीं प्रोवाइड कर पा रहे हैं तो उनसे कहिए कि आप प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं, मैं पैसे नहीं दूंगा।
मेरी चॉइस की चीज़ लगेगी मेरी गाड़ी में। इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। आपको जो से सीट कवर लगाना है आप उस पर लगवाइए, जो सा टच स्क्रीन लगना है वो लगवाइए, जो सी सेंटर लॉकिंग लगानी है वो लगवाइए। और बाकी भी accessories होती है। एक accessories जो कि आपको हमेशा लगानी है शोरूम से निकलते ही, कुछ लगाए ना लगाए, वो है डैश कैम। डैश कैम आपकी बहुत ज़्यादा सुरक्षा करता है और अनवांटेड एक्सीडेंट में, जैसे कि अनवांटेड एक्सीडेंट मतलब कि ऐसे लोग जो ज़बरदस्ती गाड़ी के पीछे आ जाते हैं, फिर आपसे पैसे मांगते हैं या कुछ ऐसे तरीके के भी होता है हमारे देश में, आपको पता है। तो उन लोगों से बचने के लिए या फिर कोई रॉन्ग आके आपको ठोक दे, उनसे आपको चोट तो लगेगी, उनसे बच नहीं पाएंगे, लेकिन आपके पास एक प्रूफ रहेगा कि आप रॉन्ग नहीं थे। लाइक बाइकर्स, अगर कोई बाइकर रॉन्ग आ रहा है और आपसे टकरा जाए तो हमेशा बड़ी गाड़ी की गलती मानते हैं लोग, ऐसा कहते हैं, मैं तो नहीं मानता इस बात को, बट उसके लिए बचने के लिए आपके पास है डैश कैम। तो कभी भी कोई accessories लगाओ ना लगाओ, डैश कैम अपनी गाड़ी में ज़रूर लगाना। तो मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, keep blessed, bye bye.